नमस्कार आदाव स्वागत और सभी का क्लाइट और अदर लॉइंटर्स एग्जामिनेशन के इस चानल पे यहां बड़े दिनों से बच्चों की डिमांड थी कि सर फॉर्म कैसे भरना है क्या क्या है जो फॉर्म में हम गलती ना कर दें क्यों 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 हमारे भविश्य का स वाल है एक छोटी सी गलती आपके साल बर की महनत आपका साल बर का पिता जी का कमाया हुआ बहुत जोरों सोरों से जो हिम्मत करके पैसा वो सब कुछ एक जटके में वेस्ट हो सकता है लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूना और आज चुका हूँ आप लोगों के बीच में लेकि वो सेशन जहां पर मैं आपको बहुत बेटेल में बताऊंगा कि किस जगे पर आपको क्या भरना है किस जगे पर आपको क्या नहीं भरना है कौन-कौन से डॉक्यमेंट्स है जो आपके बास रेडी होने चीए कौन-कौन से डॉक्यमेंट्स है तो उसके रेस्पेक्टिव मे आप क्या फिल करने वाले हैं तो क्या आप सब लोग रड़ी हैं अगर रड़ी है तो प्लीज अपने सभी यार दोस्तों के लिए इस वीडियो को तुरन से शेर कर दें सभी तक पहुचा दें और एक like बटन जरूर दबा दें बहुत सारा बच्चा है जो कि अभी विवेक सर की क्लास के अंदर बैठा हुआ है and is my voice clear क्या मेरी voice एक दम ठीक आ रही है बहुत अलग सा आ रहा है ना मुझे भी दिख रहा है रहा है ड्रेड हो रहा है वन सेकेंड वन सेकेंड गिमी ए सेकेंड गिमी ए सेकेंड जब तक और बच्चा भी जो है वो जुड़ जाएगा नहीं नहीं मौर्य बेटा क्रेश सही कहा रहा है वॉल्यूम थोड़ी सी कुछ ज़ादा ही वैसी हो रही है मैं अभी चेक करवा देता हूँ वॉल्यूम देखो ज़र है बिल्कुल रेड रेड पहुचा हुआ है जी बेटा अभी अभी विवेक सर की क्लास खतब होने वाली होगी अभी विवेक सर की क्लास फिनिश होने में ही होगी अभी जस्ट जी हलो बेटा अभी आवाज कैसे आ रही है बेटा सर की क्लास खतम होगी गया और आवाज क्लियर है तो बता दो अगर मेरी आवाज अब क्लियर है तो बता दो भाई अब तो फटने रही है क्या रफ वोईस अचा पटा वह आ रहा है ठीक है बाई जल्दी से स्टूडियो बदल दे यार भाई आजी हाँ बेटा अभी कैसा है कुछ कमी आई कुछ ठीक हुआ हाँ जी, is it fine now? हाँ बेटा अब एक दो मिनट के लिए होल्ड करो अब एवरिटिंग भी फाइन दो मिनट बैठो जब तक पानीवानी पीलो क्योंकि उसके बाद तैयारी शुरू करा हूँगा कैसे करना है सब कुछ बिल्कुल एक दम डीटेल में करने वाले हैं जो भी करेंगे चलो बाई शुरू करें ओके सो बेसिकली दो चीज़े हैं जो मैं आपको समझाने वाला हूँ इस पूरे वीडियो के अंदर कि कौन-कौन से मिस्टेक्स हैं जो की बिल्कुल नहीं करने हैं और परफेक्ट वे क्या होने वाला है तो आपके पास सबसे पहले आपको अपने Google Chrome पे जाना है वंस यू ओपन एयो गूगल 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 गूग तो आपको ऐसा कुछ स्क्रीन दिखने वाला है गूगल गूगल गूग्रूम के ओपर आपको सर्च करना है आपको सर्च बार में लिखना है NLU Consorium तो यह आपके सामने option दिख जाएगा नीचे First website होगी Consorium of NLUs आपको इस पर टाप करना है यह आपके default आपकी website है किसकी Consorium of NLUs की जहाँ पर आप अपना form फिल करने वाले हैं ठीक है बटे? बात समझ में आ गई? ठीक है? यहाँ पर आपको देखिए options दिख रहे होंगे Consorium, Participating Universities and CLAT 2024 This is really important यह जो CLAT 2024 है नवेटा You have to tap on it अप जैसे CLAT 2024 के उपर आएंगे आपके सामने यह screen open हो जाएगी देखिए जिनों ने अपने आपको register कर दिया है well and good जिसने register नहीं किया है उसे क्या करना होगा? उसे यहाँ पर register पर tap करना होगा जब आप register पर tap करेंगे उस समय आपको क्या लिखना है बेटा? आपका नाम जैसे for an example मैं नाम लिख देता हूँ रूची रूची जो है वो register करना चाहती है खुद को तो अपना नाम लिखेंगी रूची कुमारी ठीक है बेटा? ओके? इसके बाद में वो अपना mobile number लिखेंगी 9999999 बहुत ज़्यादा reported number हो गया है यह और 0 ठीक है? यह रूची का number है for an example आपको number वो रखना है जो कि आपके पास anytime available होता है क्योंकि उस पे OTP आएगा तो make sure कि जो भी number आपके पास में हो उस समय पे आपको वो ही number जो है इसमें use करना है चलिए इसके बाद में आपको एक email ID रखनी है जो कि आपकी registered email ID है जिसके उपर आपके पास जो भी mail आता है उसको आप access कर सकते हैं तो आपने suppose मैंने लिख दिया SDFG add the rate add the rate add the rate whatever यह add the rate जो है हमारे यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होके आता है थोड़ा सा दिक्कत होगा add the rate gmail.com ठीक है बेटा कोई समस्या यहाँ तक anybody has got any doubt नहीं चलिए जैसे ही आप यह लिख देंगे इसके बाद आपको password मांगेगा आप ऐसा password रखना बेटा जिसको आप भूले नहीं बार-बार भूले नहीं बहुत simple सा जिसको आपको याद रहे वो आपको password डालना है जैसे suppose मैंने डाल दिया q-e-r-ty-5-6-7-8-9 whatever then आपको next करना है तो आपके पास में अगला dialogue box आएगा उसमें भी आपको वही अपना password डालना है जैसे मैंने डाला था q-e-r-ty और 5-6-7-8-9 ठीक है इस तरीके से जब आप done कर देंगे ठीक है तो valid mobile number ठीक है एक अब हो गया होगा इसके बाद आपको register पर click कर देना है ठीक है रजिस्टर पर जब आप click करेंगे तो register करते देखी क्या दिखाएगा आपको an account has successfully created you will receive an OTP on your registered mobile number please use the OTP to activate your account ये लीजिए ठीक है अब जो मैंने mobile number डाला है उस mobile number पर OTP चला गया है लेकिन ये mobile number तो या तो मुकेश अंबानी जी का होगा या फिर हमारे नरेंदर मोदी जी का होगा उनके पास अभी OTP गया होगा अब वो मुझे OTP तो बताएंगे नहीं लेकिन आपने कौन सा number डालना था आपका number डालना था आपके मम्मी का या आपके पापा का जो आपके पास उस ताइम पर अवेलेबल होगा आप जब यहाँ पर अपना OTP डालेंगे और उसके बाद जब आप एक्टिवेट कर देंगे तो आपकी ये ID जो है वो तयार हो जाएगी लेकिन मेरे पास already ID बनाई हुई है तो मैं अब उससे आपको बताऊँगा कि कैसे करना है देखिए आपने यहाँ पर register की जगे अगर आपने बना रखी है तो आपको login पर आना है login के अंदर मैं एक example से एक बच्चे ने मेरे को अपनी ID दी है मैं उसके नाम से आपको पूरी details भरके और फिर आपको दिखाऊँगा कि किस तरीके से यह पूरा काम होने वाला है कैसे आपको यह पूरा फिल करना है for an example मैं यहाँ पर बच्चे की ID डाल रहा हूँ okay so इस तरीके से आपका जो mobile number है that is your ID ठीक है आपको mobile number डालना है then आपको अपना password जो है वो डालना है ठीक है so you have to enter your password and the password should be as simple as possible because आपका जो password है उसका आप बार बार भूलेंगे तो दिक्कत हो जाएगा बेटा ठीक है ओके और यहाँ से login का button दबा देंगे तो यह आपके सामने login हो जाएगा ठीक है ना क्या सभी को यहाँ तक की बात समझ में आ गई यह mobile number JP Singh, Nehra Singh, Jen का है अच्छा मोहित ने तो यही search out कर दिया अब यह बताई मुझे यहाँ तक सब के समझ में आया की नहीं आया है यहाँ तक सारी काहनी समझ में आयी की नहीं आयी है यह बता दीजे पहले मुझे Is it clear कि क्या करना था ID create करना आ गया कैसे ID create होगा Is everybody available to say कि Yes sir हमें यहाँ तक समझ में आ गया ID कैसे create करनी है इतने तो तुम बेवकुफ नहीं हो मुझे पता है कोई ऐसा बच्चा जिसको ऐसा लगता है कि नहीं sir यहाँ तक मुझे समझ नहीं आया यह और बताओ आप ऐसा कोई बच्चा है जिसे ऐसा लग रहा हो कि नहीं sir इसमें भी कुछ doubt रह गया है मुझे Is there anybody हाँ जी जल्दी बोलो जल्दी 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 आपकी आईडी खुलने के बाद आपको ऐसा खुलेगा जब आप अपने personal details को भरने के लिए जाएंगे आपके पास सबसे पहला होना चीए दो चीजें आपकी passport size photo ठीक है दूसरा आपका signature signature क्या करना है आपको एक white paper के उपर अपना signature करना है और उसके picture क्लिक करके और आपको अगर आप laptop से बना रहे हैं या पीसी में बना रहे हैं या फिर आपकी ही और किसी भी और source से जो है form फिल कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको उन दोनों चीज़ों की ज़रत पड़ेगी आपके passport size photo और आपके signature की ठीक है इनको jpg के अंदर save करिएगा और अपने laptop में इनको डाल लीजिएगा अब जब आप सबसे पहले आएंगे तो आपको यहाँ पे photograph है इस photograph के उपर upload पे क्लिक करना है upload पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपने जहाँ पे भी वो save की है photo वहां से आप उस photo को tap करके और फिर यहां से open कर देंगे ठीक है बिटा ओके तो मैंने already बच्चे ने यहां पे भर रखी है then यहां पे upload signature तो फिर वही बात है जहां आपने अपने signature की photograph जो रखी थी वो photograph आपकी यहां पर आ जाएगी आपको यह भी यहां पे upload कर देनी है पहली चीज सबसे foremost चीज आपकी clear हो जाती है and that is कि किस तरीके से आपको अपनी forms के अंदर कौन कौन सी photos डालनी है photos डल गई now अब इसके बाद में आपको नाम डालना है और आपका नाम वो डलेगा बेटा जो आपकी 10th class की marks sheet में है please make sure 10th class के marks card के अंदर जो आपका नाम है वही नाम यहां पे डालिएगा एक dumb neat and clean उसमें कोई mistake मत कर देना अगर आपने नाम में mistake कर दी तो सब good over हो जाएगा भी है क्यों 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 कि जब आप examinations दे देंगे आपके klart के अंदर top rank आ जाएगी हो सकता है जैसे मोहित है पलक है निशिका है अंकित है दिव्या है यह हमारी top 10 की बच्चे हो गए top 10 rank इन्होंने ले आए और इन्होंने सब ने अपने नाम जो है उल्टे सीधे घर पे किसको टुन्नू बोलते हैं किसको मुन्नू बोलते हैं वो डाल दिये वहां पे लेकिन अब मुन्नू और टुन्नू का date of birth जो आपके marks card के अंदर है exactly वही date of birth डालनी है इधर उदर के किसी और आधार कार्ड वाधार कार्ड पर मत देख लेना आप अपनी 10th की marks card के अंदर आपकी date of birth लिखी होगी 10th की marks card से अपन क्या निकालेंगे अपनी date of birth capital small letter doesn't matter capital हो या फिर आपका small letter में हो इससे कोई फरक नहीं पढ़ता है कि spelling में कोई mistake नहीं होने चाहिए आगे बढ़ता हूँ आपने date of birth है वो डाल दी इसके बाद में आपके parents का नाम your father's name ठीक है okay you have to put your parents name then do you qualify under the NRI category क्या आप NRI है क्या आप non-residence of India है अगर है तो well and good आप अपनी इस option को जो है आप tap yes कर दीजिएगा की कि अगर आप NRI है तो आप yes कर दीजिएगा ठीक है अगर आप NRI नहीं है तो आपको यहाँ पे क्या tap करना है बेटा यहाँ पे आपको no-tapp करना है please mind it कूछ बच्चे होते हैं जो छोड़ जाते हैं select के उपर ही छोड़ जाते नहीं आपको यहां पर no type करना है do you qualify under NRI sponsored category तो आप NRI नहीं है तो आप इसके अंडर भी नहीं फॉल करते हैं तो आप यहां पर भी no tap करेंगे ठीक है ओके आगे बढ़ता हूं next if SC ST OBC submit a copy of relevant certificate अगर आप SC ST या फिर OBC हैं तो आपके पास में आपका certificate copy होना चाहिए तर इस देर एनिफिंग गुड़ इन फिलिंग एलेट यह मैं लास्ट में बताऊंगा बच्चा जब अपन आखरी में इसके बारें discussions कर रहे होंगे कि कोई दिक्कत है या कोई सवाल है उसमें मैं इस सवाल को आपके पूरा जवाब दूँगा ठीक है बिटा उशा ओके चली नाव अब जैसे suppose इस बच्चे ने जो हमारा बच्चा है इस बच्चे ने क्या किया है यह OBC का है ठीक है यह बच्चा OBC का है इसके पास OBC का certificate है तो इसने इस category के अंदर जाके यहां पर download का option है ठीक है sorry upload का option है यह यहां से आप जब tap करेंगे तो आपको लिके जाएगा dialogue box के अंदर ठीक है कि आप जाईए और अपना certificate upload कीजिए जैसे pictures का दिखाया था ना मैंने कैसे pictures upload करनी है उसी तरीके से यहां पर upload का option आएगा आप अपने जाके picture यहां पर upload कर सकते हैं किसकी आपके certificate की अगर आप SC ह है या OBC है बात समझ में आ गई आ गई ओके चलिए जब आपने इसको फिल कर दिया then do you qualify under the personal with disability category PWD आपको कोई personality disability है हो सकता है किसी की आख नहीं है किसी का कान नहीं है किसी के हाथ नहीं है कुछ भी whatever personal disability जिसका एक certificate बनता है सरकार की तरब से अगर आपके पास में personal disability का अगर certificate है then only you can tap on yes otherwise you have to tap on no ठीक है यह धान रखिएगा कि आपको yes और no के अंदर जरूर फिल करना पड़ेगा ठीक है ओके आपने suppose no भर दिया लेकिन what if chances yes हो ठीक है तो अगर yes है तो आपके सामने यहां पर आ जाएगा submit a copy of the relevant certificate issued by the competent authority अगर आप आपके अंदर कोई भी deformity है आपक यह upload करना पड़ेगा तो यह जो आपका certificate है यह भी आपके laptop या computer के अंदर photo इसकी होनी चाहिए लेकिन खैर अपन तो अपन को तो यह चाहिए ही नहीं है तो अपन no कर देंगे तो no करने से यह option ही हट जाएगा आगे बढ़ता हूं do you qualify under the BPL below poverty line category अगर आप BPL के अंदर आते है तो आपको इसको no करना है चलिए भाई यह तो यहां से हो गया now do you belong to non creamy layers अगर आप OBC में है तो आप non creamy layers के अंदर अगर आते हैं तो आपको यहां पर yes करना है do you qualify यह मैंने आपको already बता दिया है इतना कुछ आप कर देंगे इसके बाद आपको यहां पे एक देखी option होग का arrow का दिख रहे हैं आपको arrows can you see the arrow क्या आप यहां पर arrow देख पा रहे हो यह side में arrow दिख रहे है आपको you have to tap on it यह आपको ऐसे tap करना है ठीक है एक बार tap करोगे तो यह आपको next dialogue box के अंदर ले आएगा और next dialogue box क्या होगा पिटा communication क्या होगा communication के ओपर अब यहां पर आपको आधार काड में mentioned हो ठीक है अपने आधार काड के हिसाब से यहां पर address डालिए आपका state डालिए आपका district डालिए आपका pin code डालिए आपका permanent address डालिए जहां पर रहते हैं वो डालिए ठीक है यह सारी details जब आप भर देंगे इसके बाद आप से पूछेगा कोई alternate आपके पास सब्सक्राइब सकते हैं अगर आपके पेरेंट्स में चाहते हो मदर नेम लिखना तो आप मदर नेम भी लिख सकते हो आप फादर नेम लिख सकते हो बोथ ऑन यू ठीक है वो पेरेंट्स का नेम है ठीक है ओके नाओ जब आप लिखोगे qualifying exam तो आपने कौन से exam दिया है आप के पास यहां पर various options है यह देखिए when you tap on it you have 10 प्लस 2 और its equivalent arts ठीक है तो आपके पार्ट्स में arts है commerce है humanities है others है और science है जैसे मेरे बच्चे ने जिसका मेरे पास form है उसने आठ से अपनी 12 की है तो आप लिखेंगे आठ से अब आप ने 12 करी है या आप कर रहे हैं दोनों situation में आपको वही subject लिखना था जैसे suppose बात करूं अगर for an example हमारे Mr. पाली शाह अगर Mr. पाली कहते हैं कि मैं से कर रहे हैं उप्री शाह जो आप कर रहे है आप कर रहे हैं यहां लुल कर रहे हैं र cast ठीक है आप यह तो पेरिंग है अंशुमन प्लीज जर नोन करमी लेर में जन्रल वालों को Cの नो फिल करना है ईस्नों करमी करना है कि बिल्कोल साइंस मतलब साइंज में PC e नदर नों फिल करना है टीक है जलिए नाउड Now, appearing, appeared or past, ठीक है, तो अगर आपने 12th past कर ली है, मतलब आपका result आ चुका है 12th का, तब तो आप लिखोगे क्या, past, ठीक है, यहाँ पर आपको option आएगा past का, लेकिन what if, आप अभी 12th के exam दे रहे हो, और आपके exam 2024 March में होने वाली है, अभी आप 2023 में हो, और 2024 के March में आपका exam हो होने वाला है, तो अगर March में होने वाला है, तो बेटा आपको appearing और appeared लिखना पड़ेगा, appeared और appearing का मतलब यह है, appearing का मतलब तो भाई आप appear होने वाले हो भी, appeared का मतलब appear हो चुके है, लेकिन result नहीं आया है, ठीक है, in both the cases, you have to choose appearing और appeared, चलिए, बहुत बढ़िया, अब इसके तो year of passing क्या होगी आपकी, 2024 ही होगी, लेकिन यहां तो मारा बच्चा तो pass out है, तो इसने क्या भरा, 2023, well and good, इतना आपने details भर दिया, यहां पर आईए board, आपका board कौन सा है, आपका कोई भी board हो सकता है, आपका state board भी हो सकता है, आपका CBSC भी हो सकता है, ICCC भी हो सकता है, को month लिखा होता है, कौन से month के अंदर वो certificate generate हुआ है, तो वहाँ पे नीचे लिखा होता है, year of passing, और वहाँ पे फिर date लिखी होती है, month लिखी होती, year लिखी होती है, तो उसके accordingly आप यहां पे detail भर देंगे कि कौन सा month होने वाला है, sir, board के साथ university name भी लिखना है क्या, या बस board काफी है, बेटा university name क्यों लिख हो गया आप, आप CBSC board से आपको सिर्फ board लिखना है, यहां पे board या university, अगर आप graduate हो चुके हो, if you have done your graduation, तो उस graduation के लिए university रखा है इन्होंने, या फिर south के अंदर क्या है, 12 के अंदर भी university में होता है, ठीक है, so, उन cases के अंदर आपको university फिल करनी है, but you are in board, तो आपको यहां पे board ही फिल करना है, ठीक है, okay, now, आपके percentage किते हैं, आपके 40% है, 45%, 50%, 60, 70, 80, 100, जो भी percentage हैं आपके, देखिए, general category, minimum 45% होना चाहिए, SC, ST category, minimum 40% होने चाहिए, 12th में, then only you can fill this form, चलिए, आगे बढ़ता हूं, अगर, अगर आपने, यह passing marks त आप पास नहीं हो, पेरिंग हो, तो आपके percentage of marks आपको डालने की ज़रत नहीं है, hope I am clear with this, यहां तक किसी हो कोई समस्या है, तो लिखतीजिए, कि Delhi के लिए preference list, अभी आएंगा, आने तो दो भाई, पूरा पहुंचने तो दो यार, बच्चा, ठीक है, अब यह आपने सारा नाम देखके बर देते हैं, अच्छा, यहां भी बर दिया, वहां भी बर दिया, जो आपके घर से सबसे nearest है, बेटा, उसी center को भरना है, exam वाले दिन घूमने नहीं जा रहे हैं, exam वाले दिन exam देने जा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं, यार वहां का बर देता हू थोड़ा घूम फिर भी आएंगे, आते टाइम पे, exam देते टाइम पे, पिटा सर के उपर जो है ना, जो बाल है, वो ऐसे हिल रहे होंगे उस टाइम पे, क्योंकि दिमाग में सर्फ एक चीज़ होगी, exam कैसा हो, exam, और अगर आपने दूर का भर दिया, बाई चांस, अगर आपने दूर का भर दिया, और पता चला आप टाइम पे पहुंचे ही नहीं, तो फिर तो घूमते ही रहना आराम से, आना, सो एकदम पास का जितना भी आपका nearest हो सकता है, जो भी एरिया, वो आपको भरना है, जैसे हमारा बच्चा जो है, उसके लिए सबसे पास में है, greater noida या noida, दूसरा उसके पास में पढ़ता है daily, तीसरा उसके पास में पढ़ता है फरीदाबाद, यह तीन options है, जो कि उसके nearest है, तो जो आपका सबसे पहला preference list है, अगर NLU के उस preference list के accordingly, अगर इतने बच्चे नहीं आते हैं, चैसे suppose greater noida के अंदर 2000 बच्चों के लिए इन्हों के अंदर जगे मिलेगी, तो उनको दिल्ली सेंटर मिलेगा, या फिर उनको फरिदाबाद सेंटर मिलेगा, इन तीनों में से एक सेंटर मिलेगा, यह मिलेगा, तो यह तीनों वो होने चाहिए, जो कि आपके nearest हो, अब सबसे important चीज आ गई है, that is your reservation, यह reservation area जो है, यह आपका है, university का reservation area, तीक है, New Delhi, गाजयवद, ग्रिट अनोइडा, जो भी हो, आपको, वो आपकी इच्छा से आप भर सकते हो, जो भी आपके nearest हो, now this is some of, you know, very very important, जिसके अंदर आपको पता होना चाहिए, कि आपको reservation के अंदर important कौन-कौन से है, जो की list भरनी है, देखिए, for an example लेत हरियाना से है, कोई कहीं से है, जहां से भी है, sir, मेरा education करनाटका में हुआ है, but I am in Mumbai, school के सारे certificate करनाटका board के है, sir, what to do, no problem, दीपती, अगर आपके करनाटका के है, you have करनाटका's, certificates, all of any India, India के अंदर कहीं का भी certificate हो, doesn't matter, आप कहीं से भी form fill कर सकते हैं, आपके जो भी documents है, documents क accordingly अपनी details fill कर दीजिए, ठीक है, okay, so, आप जहां के भी हैं, जैसे, suppose, just right, Bihar, MPS, आप अपना state लिखिए, बेटा, state लिखिए, ठीक है, okay, तो, आप जिस भी state से हैं, आप जिस भी state से हैं, जैसे, मोहित is from जुन जुन तो जुन जुन नहीं हो, राजस्थान हुआ, हिमानी is also from Rajasthan, so, whatever state you have, आपको क्या करना है, सबसे पहला है, NLSIU Bangalore, अब Bangalore कहां पर है, बेटा, Bangalore है, करनाटका में, तो यह यह पूछ रहा है, कि are you a करनाटका student, क्या आप करनाटका के student हैं, अगर आप करनाटका से हैं, जैसे एक बच्ची है, जिसके सारे certificates करनाटका के हैं, द्यान रखना, जो बच्ची ने मेरे को भी बोला था, कि मेरे satisfied करनाटका के हैं, तो आपके बच्ची हैं, आपके बच्ची हैं, जिस भी state का डूमेसाइल है, अगर आप करनाटका के हैं, तो आपको यहाँ पर yes type करना है, जैसे ही आप yes type करेंगे, तो यह category जो है, आपकी य general से हैं, तो not applicable कर सकते हैं, yes, ठीक है, लेकिन आप तो करनाटका से नहीं है, तो आपको करनाटका से नहीं हो, तो बेटा आपको यहाँ पर no fill करना है, क्या fill करना है, no, आगे बढ़ोगे, हैदराबाद में भी आपको no fill करना है, मैं एक example ले लिया हूँ, सिर्फ और वो है र MP के लिए आप yes कर दीजिए, फिर यहाँ पर बोलेगा, कि do you want to claim a seat under domicile of मध्यपरदेश, देखिए, एक reservation होता है, जो की category का होता है, किसका general, OBC, SC, ST, इनका होता है, एक होता है, इनहीं में से एक horizontal भी होता है, वो होता है domicile का, तो MP के जो लोग है, उनको भोपाल के अंद ही है, यह पहली बार हो रहा है, अबकी बार, क्लाट के अंदर, कि राजस्तान का NLU जोदपुर भी reservation दे रहा है, state reservation दे रहा है, ठीक है, so, आपको यहाँ से यह सारी readout कर लिया, please read the eligibility, note, you will need to produce relevant supporting document at the time of admission, feeling which your admission may be cancelled, अगर आपने यह domicile certificate नहीं दिखाया, तो आपका application form cancel हो स है, बच्चा कुछ भी, किसी में भी yes भर देता है, किसी में भी no भर देता है, आप जिस state के हैं, आपको उस state के अलावा सब में no भरना है, मैंने यहाँ पर भी no भर दिया, मध्यपरदेश में भी no भर दिया, ठीक है, और यहाँ पर, you know, कोलकाता में भी no भर दिया, तो एक मेरा बच्चा कहता है कि सर मैं राजस्थान से हूँ लेकिन मैं तो हरियाना के इसाब से काम करूँगा ठीक है चतीस गड़ में भरूँगा यहां पर भी नो भरूँगा अब यहां पर देखिए कुछ नहीं भरा हुआ है सलेक्ट ऑप्शन है तो मैं यहां पर भी नो ठीक है ओके मैंने लखनो भी नो भरा यहां पर पंजाब भी मैंने नो भरा ठीक है इसके बाद में पठना भी नो होएगा इसके बाद में कोची भी नो इसके बाद में एनली उडिसा भी नो राची भी नो सभी में नो भरते चलेंगे सब में नो भरते चलेंगे यह जिस ब पास में domicile है आपके पास domicile है well and good अब यह पूछेगा कि आपके category कौन सी है आप कौन सी category से है आप हरियाना के अंदर क्या SC है या आप ST है या आप economically weaker section में है या फिर आप backward class A category में है या फिर आप backward class B category में है या फिर आपका ये कोई reservation ही नहीं लगता है इन सब reservations में आपनी आते आप general category के हैं लेकिन हैं आप domicile of हरियाना का domicile आपके पास में है ठीक है सो horizontal के अंदर भी क्या होगा फिर horizontal के अंदर भी आपके reservations होंगे ठीक है तो reservation के अंदर reservation और reservation के अंदर फिर reservation ठीक है भाई इसलिए बिहार के लिए और साथ के साथ में आपको एक चीज इंपोर्टेंटली फिल करनी है कि क्या आपका डॉमेसाइल के साथ के साथ आपकी कोई कैटिगरी भी है कि आप से हैं स्ट से हैं या फिर जनरल से हैं वड़ावर सर मैं उत्तर परदेश से हूं पंजाब में हूं तो कहां का भरूगा अगर आप यूपी से हैं तो आप लखनाव वाली जो इनिवर्सिटी उसके सामने आपसे पूछेगा वह कि आर यू पर्सन फ्रॉम यूपी तो बिलकुल भरी है आई है डॉमेसाइल आपका कौन सा एड्रस आता है जहां आपका अधार कार्ड का एड्रस आता है वहीं से ही आपको डॉमेसाइल सेटिफिकेट मिलेगा डॉमेसाइल सेटिफिकेट का मतलब जहां आप पैदा हुए जिसे स्टेट में पैदा हुए जहां का आपके पास में डॉमेसाइल सेटिफिकेट है रेसिडेंट हो आप जहां के ठीक है ओके सर यूपी के लिए लखनाव डालें तो चानक के नैशनल उनिविश्टी के सामने पूछेगा आपको रिजर्वेशन चाहिए भी आर का तो आप यह सकर देना ठीक है एक बच्चा जो है वह एक एरा किसर हम यूपी से हैं तो यूपी से दो वांट टू क्लेम स्टेट लेवल रिजर्वेशन येस करो अगर आप य एक रिजर्वेशन मिलेगा और वह रिजर्वेशन क्या होगा वह रिजर्वेशन होगा आपको उसी स्टेट का माइगरेंट का होगा बात समझ में आ गई हाँ जहां का मूल निवास है बिलकुल जहां का आपके पास में मूल निवास है तो में साइल सर्टिफिकेट जो है वो जहां का भी है वो आपको स्टेट भरना है चलिए मैं यहां पर नो भर देता हूं क्योंकि हमारा बच्चा तो यहां से है नहीं तो यह बहुत ध्यान से भर देना बिटा क्योंकि हो सकता है कि किसी बच्चे ने बिहार भर दिया लेकिन वो तो हरियाना का है वो तो हरियाना का जोहां डृमेसाइल सेटिफिकेट दिखाए यह मूनल निवास दिखाईए अब क्या दिखाईएंगे हम हमारे पास तो ही नहीं हम तो भईया लखनओ वाले थे हम कहां के रहने वाले हैं हमारा तो डृमैसाइल जो वो लखनव का है ठीक है ओके बट आधार कार्ड में यूपी का एड्रेस है बेटा पेटा आपका डॉमेसाइल सेटिफिकेट आपके रेसिडेंस के हिसाब से होता है पैदा वैदा ये सब छोड़ो आपका मूह लिवास यार डॉमेसाइल सेटिफिकेट नहीं पता तुमको त से एक सेकंड वाई कॉन है जिसको यह नहीं पता कि मूल निवास डॉमेसाइल सेटिफिकेट क्या होता है अगर यह नहीं पता तो बैटा कलाट का एक्जाम तो दो हीमत वह माफ करें आप से आपकलेट का एक्जाम देने मजाना गडबड हो जाएगी बैटा मामले में और सर आपको मून निवास नहीं पता यार आपके पास में जिस भी उनके पास में आपके पास में एक भक हम DCT बैट को वो फिल करना है ठीक है बाई okay so now let us talk about महरा अभी हमारे बच्चा जिसके हम यह आई-डी खोले वें अभी यह कहां से है यह हर्याना से है तो भाईया यहां पर दिख रहा है कि और यह बैकवर्ड क्लास एक अंदर ओबी सी के अंदर है ठीक है लेकिन उसमें एक लास में यह इसके बाद में आई-डू-हेर-बाई यह इस पर टैप करेगा बच्चा और इसके बाद में क्या करेंगे आप सब्मिट फॉर्म यह आपका फॉर्म जो है यह बोलेगा आपको प्रॉर्म के सब्मिट हो गया ऐसा आपको फॉर्म दिखने वाला है नाओ अफ्टेट रिफ्रेंश प्रॉर्फ्रेंसिस का उप्श्नग आपको यहां दिखेगा आपको फिरसे दिखा दू पिरस दिखा दू जब आपने फॉर्म पुरा फिल कर ठीक है वो आपको देना है तर अधर अवेलेबल कोटाज भी बता दो कौन से अधर अवेलेबल देखो मैं आपको सिंपल सी बात समझाता हूँ भाई सिंपल सा समझ लो ठीक है सिंपल सा समझ लो देखिए for example एक बच्चा है मोहित मैं मोहित के नाम से ले लेता हूँ ठीक है मोहित जो है वो SC केटिगरी से है ठीक है और मोहित जो है वो राजस्थान से है अब क्या होगा मोहित के पास में दो reservation होगे पहला जब वो form भरेगा तो उस form के अंदर reservation category के अंदर वो SC भरेगा और वहाँ पे अपना SC का certificate लगा देगा well and good और इसके बाद जब वो reservation के अरिया के अंदर आएगा जो अपने सारी details भरने के बाद में अब वो वहाँ पे NLU जोधपूर के सामने आएगा NLU जोधपूर के सामने आएगा वहाँ पे उसको लिखा मिलेगा are you resident of Rajasthan तो वो Rajasthan के आगे क्याल करेगा yes मुझे मैं Rajasthan से belong करता हूँ yes करने के बाद में उसको नीचे reservation का area खुलेगा वो वहाँ पे भी SC category को fill करेगा अब इसको कितने reservation मिल रहे हैं देखो मोहित को अब मोहित सबसे पहले मोहित की rank जो है वो गिनी जाएगी किसके basis पे SC category के basis पे suppose SC category में मोहित की rank आई 5000 ओल इंडिया 5000 rank आ गई okay well and good और फिर NLU जोधपूर के अंदर अब 5000 से NLU जोधपूर नहीं मिलता है NLU जोधपूर के अंदर अगर Rajasthan domicile के अंदर suppose 20 seat होती है 20 seat जो है पर Rajasthan domicile की है अब इन 20 seat के अंदर से directly directly जो है सिर्फ 15 बच्चे ही है जिन्होंने भरा था form तो directly यहां से reservation मिलके और मोहित जी NLU जोधपूर पहुँच गए तो यह दूसरा reservation है पहले reservation से तो seat नहीं मिल रही लेकिन दूसरा जो कि आपको residency का reservation है उसके थूरा आपको seat मिल गई तो इसलिए यह बहुत important है कि आपको अपना यह form के अंदर यह वाला जो area है reservation यह proper भरना है ठीक है बेटा नहीं है कुछ के अंदर defense का quota भी है वो आप चेक कर लेना वो सिर्फ आपके state में belong करता है मोहित आप तो वैसे भी राजस्तान से हो तो आपके यहाँ पर belong नहीं करता है राजस्तान की जो university है वो नहीं देती है ठीक है चले भाई यस चलिए अब इसके बाद आपको भरना है आपका यह जो कि बहुत important है NLU preference list NLU preference list के लिए मेरी already एक वीडियो आ चुकी है आप वो वीडियो देख लेना और उस वीडियो के अंदर मैंने टॉप से लेके लास्त तक की preference list भराई है अब preference list का भी क्या लोचा है वो भी समझा देता हूँ भाई preference list का यह लोचा होता है बेटा कि जब आप suppose और एन एक्जामपल मैं मोहित की बात कर लेता हूँ फिर मैं बात कर लेता हूँ हमारे नेहा राठोर जी की नेहा जो है नेहा बेसिकली नेहा ने क्या किया नेहा ने अपनी preference list के अंदर भर दिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस जो भी टोटल एक preference list बर दी और नेहा ने क्या किया ने टॉप में रखा नेहा बोली यार ऐसा है कि मैं तो उडिसा से हूँ तो मैं तो उडिसा रहना चाहूंगी तो उसने वेस्ट बेंगॉल नैशनल लॉइ उनिवर्सिटी जो है उसको फर्स रैंक पे भर दिया ठीक है फिर बोली ठीक है इससे थोड़ा सा और पास में देख लेते हैं ठीक है मैं आसाम भर देती हूँ दूसरा आसाम भर दिया ठीक है वई तीसरा इसने बोला यार थोड़ा चिल करने के हिसाब से भी देख लेती हूँ तो ऐसा करता हूँ, नागपूर भर देती हूँ, तीसरा इसने नागपूर भर दिया, ठीक है, ठीक है भई, आप इन्हों ने ये प्रिफरेंस लिस भर दी, अब नेहा एक्जाम दे कर आई, कलैट का, ठीक है, और नेहा की All India Rank आगई, कितनी All India Rank आगई, 100, क्या rank आई, All India Rank लिस्ट के अंदर ही नाम आएगा, NLSIU, बैंगलोर में, ठीक है, या फिर नलसार हैदराबाद, या फिर नलसार हैदराबाद, लेकिन, लेकिन, टॉप कॉलेज के अंदर नंबर तो आ गया, लेकिन प्रिफरेंस लिस्ट सबसे पहली क्या भरी थी इसने, वेस्ट बैंगॉ जो की, जो की पाचवे नंबर पे आती, ठीक है, मतलब अगर इसकी All India, साड़े साथ सो रैंग भी आती, तो भी इसको ये तो कॉलेज वैसे ही मिल जाता, लेकिन साड़े साथ सो पे ये दोनों कॉलेज थोड़ी मिलते, ये नहीं मिलते, तो क्या मतलब है मेरा कहने का, कि अब आप नीचे के लिए अपग्रेड नहीं हो सकते, लेकिन पोरन एग्जामपल, इसकी 1000 रैंक आई होती, ठीक है, नेहा की 1000 रैंक आई होती, और नेहा को यहां से लगबग 7 नंबर की कॉलेज मिल रही है, टॉप 10 में से 7 नंबर की कॉलेज मिल रही है, नेहा ने क्या है, पर्स्ट लिस्ट के अंदर अपने आपको लॉक नहीं किया सेकंड लिस्ट के लिए वेट कर रही है कि सेकंड लिस्ट के अंदर हो सकता है मेरा नंबर उपर आ जाए अब क्या हुआ कि भाया नलसार, NLSIU, भोपाल, जोदपूर इन सब के सीट फिली नहीं हुई है तो नीचे वाले बच्चों को वाप उपर खीचा जाएगा तो कि सीट ही नहीं फिल हुई ना तो फिर नीचे वाले बच्चों को उपर खीचा जाएगा या फिर जो नेहाने बेखूफी की ऐसे बच्चे जो हैं वो दूसरे उनिवसिटी के अंदर रह जाएंगे तो यहां की seat है खाली रह गई तो फिर आपको हो सकता है 1000 rank के उपर भी है आपके rank तो भी आपकी top college हो सकती है अगर seat खाली रह गई तो बात समझ गए भाई? कोई है ऐसा जो मेरा लफड़ा है मैंने बहुत simple तरीकी से समझाया है कि आप अगर top college को उपर रखते हो तो आप नीचे की rank से भी upgrade करके top पहुंच सकते हो लेकिन अगर आपने नीचे की college को अगर top रख दिया तो फिर आप top college तक degrade नहीं कर सकते हो degrade नहीं हो पाएगा बात समझ में आ गई अगर यह आ गई तो आप preference list को सही से भर पाओगे और preference list आपके सामने ऐसा कुछ है ठीक है National Law University बैंगलॉर है है धराबाद है then is your Kolkata then is your भोपाल then is your जोदपूर then is your गांधी नगर यह जो मैंने जैसी जैसी list बताई है इस बच्चे ने exactly list वैसे ही भरी है ठीक है so this is all about today's ठीक है अगर आप कभी भी चाहें इसके अंदर preference list अगर आपकी गड़बड हो गई है जिसने पहले से भर दी है तो वो मेरा already list जाके जो मैंने list दी है आपको किस तरीके से आपको fill करना है आप वहां जाके अपनी preference list भर सकते हैं और अगर आपको कभी भी कोई दिक्कत आए तो ये वीडियो आपके लिए यहाँ पर मैंने live लेकर आए हूँ लेकिन यह recorded यहाँ पर पढ़ा रहेगा आप कभी भी इसको जाके watch कर सकते हैं form के अंदर कोई गलती मत करना बहुत अच्छे सही बरना अगर top college next में ना मिले तो फिर तो जो college दिया उसमें admission हो सकता है नहीं उसमें नहीं हो सकता है आपका जो आपके पास college आया था उससे better college आपको मिल जायेगा usually आपके ranks के हिसाब से हम आपको बता देंगे जब आप exam दे दोगे उसके बाद में counseling के अंदर मैं आपके साथ रहूँगा अगर आप मेरे paid batch के अंदर अगर आप student हो और आपने अगर मेरा code लगाया है तो counseling के दोरान मैं आपको पूरी help करूँगा कि किस तरीके से counseling करनी है counseling में कब आपको seat आपको allocate हो रही है उसको आप छोड़ सकते हो आपका अप gradation उपर वाली college में हो सकता है नहीं हो सकता है यह सब कुछ मैं आपको उसमें बता दूँगा सर मुझे इन में से कोई सी college में नहीं लेना वैस घर से सब दूर है तो मुझे डेली या NCR के अंदर ही लेना है फिर क्या होगा तो शिवांश बेटा आपको फिर ALET का exam देना होगा ALET से आप NLU डेली चले जाएंगे ठीक है हाँ बेटा fee structure किसका बताना है fee structure इसका 4000 रुपे है आपको form fill करने के बाद में आपको payment करना होगा ठीक है भाई यह आपने सारा form fill वगेरा सब कर दिया ठीक है ओके नाओ इसके बाद जब आप done कर देंगे इसको ठीक है तो आपका यह यहां पर सारा का सारा system आ गया अब इसके बाद आपको अभी इस बच्चे ने तो पूरा का पूरा form fill कर चुका है पैसे दे चुका है then you have to make the payments जब आप payments कर देंगे उसके बाद आपके पास में access to sample paper आ जाएगा अब आप sample paper इनके जो है access कर सकते हैं देखिए sample paper 1 आ गया sample paper 2 आ गया आप यहां से reattempt कर सकते हैं या फिर इसने एक paper तो इसने attempt ही नहीं किया क्योंकि हमने वह paper यहां solve करा दिया था तो आप यहां से solve कर सकते हैं paper को भी अब यहां से थोड़ी कराईगी वह तो सिर्फ के नंबर से ही ले लिए आपको उसके लिए कोई प्रिफरेंस लिस्ट नहीं भरनी आपको श्वेता जी और अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत है श्वेता तो you can connect with me at law by विजेंद्र तो मैं वहां पर आपको और अब बैटर पढ़ा दूँगा समझा दूँगा क्या करना आपको कट आप अभी लफड़ा मतलो कट आप की बाद में बात सोचना अभी पढ़ाई करो जो 90 दिन बचें उसमें जोर लगा कि पढ़ाई करो एंड प्लीज शेर दिस सेशन टू एवरिबड़ी जो आपके फ्र मैं आपको जो भी डिकत होगी उस दिकत को आपके सौल कर दूँगा इसके साथ लेता हूं अलविदा जय हिंद जय भारत टाटा बाइबाई टेक केर